सूत्रधार पर सुनते हैं वेद व्यास की महाभारत हलो लिसनर्स स्वागत है आपका सूत्रधार प्रस्तुती वेद व्यास की महाभारत में मैं हूँ आपके साथ आपकी सूत्रधार मान्या शर्मा वेद व्यास की महाभारत में आप सुनते हैं गीता प्रस गोरक पुर्द्वार प्रकाशत महाभारत कथा मुझे उमीद है कि आप सभी को हमारे एपिसोड सुने में उतना ही आनंद आ रहा होगा जितना आनंद हमें इन्हें आपके लिए बनाने में आता है आज हम शुरुवात करेंगे हमारे 5 अपिसोड की पिछले अपिसोड से शुरुआत हुई थी पांडवों की दिख विजय यात्रा की अब सभी पांडव अलग-अलग दिशाओं को जीतने के लिए अलग-अलग दिशाओं में आगे बढ़ रहे हैं लास्ट अपिसोड में हम अर्जुन की यात्रा के विशय में बात कर रहे थे चलिए हम भी अर्जुन की इस विजय यात्रा का हिस्सा बनते हैं राजा भगदत पर विजय प्राप्त करने के बाद अर्जुन ने अंत्रगिरी, बहीगिरी और उपगिरी नाम के सभी प्रदेशों पर विजय प्राप्त की फिर सभी परवतों और वहा निवास करने वाले सभी राजाओं को अपने अधीन करके अर्जुन ने उन सभी से कर्वसूल किया उन सभी राजाओं को प्रसन्न करके अर्जुन ने उनके साथ उलुक वासी राजा ब्रहंत पर आक्रमन किया अर्जुन अपने दिव्यरत पर विजाई होते हुए प्रत्वी को कपकपाते हुए तेज के साथ आगे बढ़ते जा रहे थे उनको आता देख राजा ब्रहंत तुरंथी चंतुरगिनी सेना के साथ नगर के बाहर निकले और अर्जुन से युद्ध करने लगे उन दोनों के पीच भीशन युद्ध आरंब हुआ वहां बड़ी जोर की मारकाट शुरू हो गई लेकिन राजा ब्रहंत पराकरमी अर्जुन के पराकरम को सहना सके अर्जुन को अजय मान कर राजा ब्रहंत युद्ध से पीछे हट गए और सभी प्रकार के रत्र ने लेकर उनकी सेवा में उपस्थित हो गए अर्जुन ने सम्मान पूर्वक उन्हें उनका राज्य लोटा दिया फिर उलुक राज के साथ मिलकर उन्होंने सीना बिंदु पर आकरमन किया और शीग्र ही वहां भी विजय प्राप्त की इसके बाद अर्जुन ने मोधपुर, वामदेव, सुदामा, सुन्सकुल और उत्तर उलुक देश के राजाओं को भी अपने अधीन कर लिया वही रहकर अर्जुन ने सेवकों द्वारा पंचगण नामक के देशों को भी जीत लिया वहां से सेना बिंदु की राजधानी देव प्रस्त में आकर चंतुर्गिनी सेना के साथ अर्जुन ने वही पड़ाव डाला उन सभी पराजध राजाओं से घिरे हुए अर्जुन ने पौरव राजा विश्व गश्व पर आकरमन किया वहां संग्राम में शूर वीर महारतियों को परास्त करके अर्जुन ने पौरव द्वारा सुरक्षित उनकी राजधानी को भी सेना द्वारा जीत लिया पौरवों से युद्ध में जीत कर अर्जुन ने परवत निवासी लुटेरों के साथ दलों पर विजय प्राप्त की वे दल उत्सव संकेत के नाम से जाने जाते थे अब अर्जुन ने काश्मीर के छत्रिये और दस मंडलों के साथ साथ राजा लोहित को भी जीत लिया त्रिगरत, द्राव और कोखनत आदी बहुत से शत्रिये नरेश सब और से अर्जुन की शरण में आए इसके बाद अर्जुन ने अभी सारी नगरी पर विजयप्राप की और उर्गावासी राजा रोच मान को भी युद्ध में परास्त किया अब अर्जुन ने राजा चित्रा युद्ध के द्वारा सुरक्षित सुरमै नगर सिंगपूर पर सेना लेकर आकरमन किया और उसे भी युद्ध में जीत लिया इसके बाद अर्जुन ने अपनी सारी सीना साथ लेकर सुहम और चौल देश की सेनाओं को भी युद्ध में रौंद डाला बड़ी भारी मार काट मचा कर दुरधरशवीर बहिल कोम को वश में किया इसी प्रकार उन्होंने कमबोजों के साथ मिलकर दंदों को भी जीत लिया इशान कोन का आश्य लेकर जो लुटेरे और डाकू वन में निवास किया करते थे उन सब को भी अर्जुन ने अपने अधीन कर लिया लोहो, परम कामबोज, रिशिक और उत्तर देशों को भी अर्जुन ने एक साथ जीत लिया रिशिक देश में भी रिशिक राज और अर्जुन के बीच बहुत बड़ा संग्राम हुआ अर्जुन ने रुशंकों को हरा कर उनसे तोते के उदर के समान हरे रंग वाले आठ घोडे भेंट में लिये इसके बाद अर्जुन संग्राम में हिमबान और निश्कुट प्रदेश के अधिपतियों को जीत कर धवलगिरी आये और वही सेना के साथ अगला पड़ाव डाला अब अर्जुन धवलगिरी को लांकर द्रुम पुत्र के द्वारा सुरक्षित किम पुरुष देश में गए वह देश किन्नरों का निवास थान था वहाँ भी अर्जुन को विजय प्राप्थ हुई और कर देते रहने की शर्थ पर अर्जुन ने उन्हें सम्मान पूर्वक उनका राज्य वापस लोटा दिया अब अर्जुन ने गुयंकों द्वारा सुरक्षित हाटक देश पर हमला किया और उन गुहंकों को साम नीती से समझा भुजा कर ही वश में कर लेने के पश्चाद विमान सरोवर पर गए वहाँ उन्होंने समस्तरिशियों के नाम से प्रसिद जल्सरोतों के दर्शन किये मान सरोवर पहुँचकर अर्जुन ने हाटक देश के निकट रहने वाले गंधरवो द्वारा सुरक्षित प्रदेश पर भी अधिकार प्राप्त कर लिया और वहाँ उन्हे कर के रूप में तितर, कलमाश और मंडुक नाम वाले बहुत से उत्तम घोडे प्राप्त हुए जिसके बाद अर्जुन ने हेमकुट परवत पर जाकर पड़ाव डाला फिर हेमकुट को भी लांकर वे अपनी विशाल सेना के साथ हरी वरश जा पहुँचे वहाँ उन्होंने बहुत से मनोरम नगर, सुन्दरवन और नर्मल जल से भरी हुई नदियां देखी उस नगर के पुरश देवताओं के समानते जस्वी थे, तुरियां भी परम सुन्दरी थी उन सब के दर्शन करके अर्जुन को बहुत प्रसंता हुई उन्होंने हरी वरश को अपने अधीन कर लिया और वहाँ से करके रूप में बहुत सारे रतन प्राप्त किये इसके बाद निशद परवत पर जाकर अर्जुन ने वहाँ के निवासियों को पराज़त किया फिर निशद परवत को लांग कर अर्जुन ईला वरत वर्श में पहुँचे जो जम्बू दूईब के मध्धे का भूभाग था वहाँ अर्जुन ने देवताओं जैसे दिखाई देने वाले दिवे पुरुष देखे वे सब के सब अत्यंत सौभाग गिशाली और अद्भुत थे उससे पहले अर्जुन ने कभी भी वैसे दिवे पुरुष नहीं देखे थे वहाँ के भवन, अत्यंत, उज्वल और भव्य थे नारियां अपसराओं के समान प्रतीत होती थी उस देश के निवासियों को भी अर्जुन ने युद्ध में जीत लिया फिर उन्ही को वहाँ के राज्ये पर प्रतिष्टित कर अर्जुन उत्तर में और आगे बढ़ गए आगे जाकर उन्हें परवतों के स्वामी, गिरी प्रवर, महामीरू के दर्शन हुए उसमें चार प्रकार के रंग दिखाई पड़ते थे वहाँ तक पहुँचना, किसी के लिए भी अत्यंत कठन था उसकी लंबाई एक लाख योजन है वह दिव्य परवत देवताओं तथा गंदर्वों से सुरक्षत है सिद्ध और चारण भी वहाँ नित्य निवास करते हैं उस परवत पर सदाफल और फूलों की बहुताय रहती है उसकी उचाई को कोई माप नहीं सकता अधर्मी मनुश्य उस परवत को सपर्ष तक नहीं कर सकता अब अर्जन जम्बू नदी के तट पर गए अर्जन ने उन्हें भी युद्ध में जीत कर उनसे करवसूल किया वहाँ से पश्चिम जाकर अर्जन गंद मादन परवत पर पहुँच गए और वहाँ के रहने वालों को जीत कर अपने अधीन कर लिया इस प्रकार गंद मादन परवत को लांग कर अर्जन रतनों से संपन के तुमाल वर्ष में गए उस वर्ष को जीत कर अर्जन ने वहाँ से दुल्लब रतन प्राप्त किये और वे दोबारा मध्य वरती ईला वरत वर्ष में लोटाए अर्जन ने पूर विदिशा में प्रस्थान किया मेरू और मदराचल के बीच शौलोदा नदी के दोनों तटों पर जो लोग कीचक और वेनू नाम से बासों की रमणिया चाया में आश्य लेकर रहते हैं वहाँ खश, ईश, प्रहस, दर्गवेनिक, पशुप, तंगण तथा परतंगण आधी जातियों को हरा कर उनसे रतनों की भेट लेकर अर्जन माल लिवान परवत को लांग कर उन्होंने पांडू भद्रा श्रवर्ष में प्रवेश किया जो स्वर्ग के समान सुन्दर था वहाँ से भी असंख्य रतनों का संग्रह करते हुए अर्जन ने निलगिरी की और यात्रा करके वहाँ के निवासियों को पराज़त किया अब विशाल निलगिरी को भी लांकर असुर नर्नारियों से भरे हुए रम्यक वर्ष में उन्होंने प्रवेश किया उस देश को भी जीतकर अर्जन ने वहाँ के निवासियों पर कर लगा दिया गुहं को द्वारा सुरक्षत प्रदेश जीतकर अपने अधिकार में कर लिया वहाँ सोने के म्रग और पक्षी पाये जाते थे जो देखने में बड़े रमनिया और मनोरम थे वहाँ भी अर्जन को विजय प्राप्त हुई अब अर्जन अन्य बहुत से रतन लेकर गंधरवो द्वारा सुरक्षत प्रदेश में गए और विजय प्राप्त की उन्होंने श्वेद परवत पर जाकर वहाँ की निवासियों को जीता फिर उस परवत को लांकर अर्जन ने हिरन्यक वर्ष में प्रवेश किया वहाँ पहुँचकर वे उस देश के रमणियें प्रदेशों में विचरने लगे जब अर्जन उत्तंबल और शोभा से संपन्न हो हिरन्यक वर्ष की वे शगाल सड़कों पर चलते थे उस समय वहाँ की सुन्दर स्त्रियां उनके दर्शन करने आती थी सभी को जीत कर और उनके उपर कर लगा कर वहाँ से मनी, सुवन, मुंगे, रत्न और आभूशन लेकर अर्जन शरंगवान परवत पर चले गए वहाँ से आगे बढ़कर अर्जन ने उत्तर कुरूवर्ष में पहुँचकर उस देश को जीतने का वचार किया इतने में ही अर्जन के पास बहुत से विशाल काय महावली द्वारपाल आप पहुँचे और प्रसंत तापूरवग बोले पार्थ, इस नगर को तुम किसी तरह जीत नहीं सकते कल्यान सुरूप अर्जन यहां से लौट चाओ तुम यहां तक आगए यही बहुत बड़ी बात है जो मनुश्य इस नगर में प्रवेश करता है निश्चे ही उसकी मृत्यू हो जाती है वीर, हम तुमसे बहुत प्रसंन है यहां तक आप पहुँचना ही तुम्हारी बहुत बड़ी विज़ा है अरजुन यहां कोई जीतने योगे वस्तु नहीं है यहें उत्तर कुरुदेश है यहां युद्ध नहीं किया जाता है इस नगर के भीतर प्रवेश करके भी तुम यहां कुछ देख नहीं सकोगे क्योंकि मानव शरीर से यहां की कोई भी वस्तू देखी नहीं जा सकती यदि यहां तुम युद्ध के सिवा और कोई काम करना चाहते हो तो बताओ तुम्हारे कहने से हम स्वयम ही उस कारे को पूर्ण कर देंगे तब अर्जुन ने उनसे हस्ते हुए कहा मैं अपने भाई धर्मराज युदिष्टिर को समस्त भू मंडल का एक मात्र चक्रवरती समराड बनाना चाहता हूँ आप लोगों का देश यदी मनुश्यों के विपरीत पड़ता है तो मैं इसमें प्रवेश नहीं करूँगा महराज युदिष्टिर के लिए कर के रूप में कुछ धन दी चे तब अंद्वार पालों ने अर्जुन को कर के रूप में बहुत से दिव्य वस्त्र दिव्य आभूशन तथा दिव्य रेश्मी वस्त्र और म्रग चर्म दिये इस प्रकार अर्जुन ने शत्रिय राजाओं तथा लुटेरों के साथ बहुत सी लड़ाईयां लड़ी और उत्तर दिशा पर विजय प्राक्त की अर्जुन राजाओं को जीत कर उनसे कर लेते और फिर उन्हें उनकी ही राज्य पर स्थापत कर देते थे वे वीर अर्जुन सबसे धन और भाती भाती ये रत्र तथा भेट में मिले हुए वायू के समान वेग वाले तितर, कलमाश, सुगगा पंखी और सभी घोडों को साथ लिये और विशाल चंतरगिनी सेना से घिरे हुए फिर अपने उत्तम नगर इंद्रप्रस्त को लोट ग गए तो ये थी अर्जुन की दिगविजय यात्रा अगले एपिसोड में हम सुनेंगे भीम और नकुल की दिगविजय यात्रा उमीद है आपको हमारा यह एपिसोड पसंद आया होगा अगर आप इस एपिसोड से रिलेटेड कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो हमारे सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म ट्विटर, फेस्बुक, इंस्टेग्राम पर हमसे संपर्ट कर सकते हैं हमारा सोशल मीडिया है माय सूत्रधार, साथ ही साथ ऐसी ही अनेक, रोचक, पुरानिक कथाओं के वीडियो देखने के लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारी सूत्रधार आप, हमारी आप Android और iOS दोनों यूजर्स के लिए उपलब्थ है यहां आपको हर एक कहानी सुन्दर्चित्रन और सटीक फैक्ट के साथ मिलेगी इसके अलावा आप श्री राम कथा, मिनी टेल्स पॉड्कास्ट, हिंदी और इंग्लिश, नल दम्यंती प्रेम कथा, हिंदी, इंग्लिश तथा ऐसी ही अनेक कहानिया अपने मन पसंद आडियो प्लाटफॉर्म पर सुन सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मैं आपकी सूत्रधार मान्य अशर्मा मिलूंगी आपसे अगले अपिसोड में याद रखिएगा, हम हर सोंबार और शुक्रबार आपसे मिलते रहेंगे